तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग khalil ur rahman aazmi की गज़ल पढ़ने वाले हैं, जो कि ये लास्ट गज़ल है, आप बोल सकते हैं। दो गज़ल, सबसे पहला जो गज़ल है उसको चैप्टर नंबर 22 बना दिया गया है, दूसरे गज़ल को चैप्टर नंबर 23 में रख दिया गया है। इन दोनों चैप्टर यानी कि दोनों गज़ल को आज के इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। याद रखिएगा दोनों गज़ल किसके द्वारा लिखा गया है, तो khalil ur rahman aazmi के द्वारा लिखा गया है। शायर कौन है? khalil ur rahman aazmi। और इसके पहले हम लोग यगाना चंगेज़ी और मिर्ज़ा गालिब की गज़ल ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ये लास्ट दो गज़ल बचा हुआ था, आज के इस वीडियो में कंप्लीट, टोटल छः गज़ल। ठीक है, चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं सबसे पहले khalil ur rahman aazmi के बारे में। जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेंगे और फिर मैं गज़ल की तरफ बढ़ूंगी और हर एक गज़ल के प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं उसका अर्थ बताऊंगी, यानी कि खुलासा करूंगी। आप लोग टेंशन फ्री रहिए, इन दोनों चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। हर एक क्वेश्चन, जैसा भी क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछ दे, आप लोग हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आएंगे। इस चीज़ की जिम्मेदारी आप लोग हम पर छोड़ दें, बस आप लोग पढ़ें, समझें और याद रखें जहाँ पर मैं नोट कर देती हूँ। So now without any delay let's go to start. और स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को शेयर वगैरह कर दें जितना ज़्यादा हो सके, कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं स्टेटस वगैरह वीडियो को लगा दें और साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाती हूँ अगर समझ में आता है तो लाइक तो बनता है, लाइक करके ही जाया करें, लाइक कर दें। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए स्टार्ट करते हैं। khalil ur rahman aazmi की पैदाइश जो हुई थी वो हुई थी नौ अगस्त उन्नीस सौ सत्ताईस। कब हुई थी? नौ अगस्त उन्नीस सौ सत्ताईस। उन्नीस सौ सत्ताईस देखकर मुझे याद आ गया साइमन कमीशन की। यहाँ पर उर्दू के साथ साथ मैं आप लोग को एक्स्ट्रा नॉलेज भी दे देती हूँ हिस्ट्री और जीके का। उन्नीस सौ सत्ताईस में साइमन कमीशन का गठन हुआ था और उन्नीस सौ अट्ठाईस में साइमन कमीशन भारत आया था। याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस में ना जब रॉलेट एक्ट हुआ आया था और जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ और फिर ये सारा जितना भी घटना हुआ इससे काफ़ी प्रभाव प्रभावित हुआ देश। और उन्नीस सौ उन्नीस में ही एक शासन अधिनियम पारित हुआ और उसके तहत साइमन कमीशन का गठन किया गया उन्नीस सौ सत्ताईस में दस सालों की रिपोर्ट की जांच के लिए। ठीक है ना। तो उन्नीस सौ सत्ताईस में गठन हुआ था साइमन कमीशन का और भारत में उन्नीस सौ अट्ठाईस में साइमन कमीशन आया था जिसमें सात सदस्य रहते थे। ठीक है ना। तो वही वाला बात है, ये एक्स्ट्रा नॉलेज है, याद रखना। अगर चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, एक्स्ट्रा नॉलेज जीके का, हिस्ट्री का रखना चाहिए। उन्नीस सौ सत्ताईस में ही khalil ur rahman aazmi की पैदाइश हुई थी और उन्नीस सौ सत्ताईस में ही साइमन कमीशन का गठन हुआ था, यानी कि बनाया गया था, और उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारत आया था। और आजमगढ़ के गांव सीधा सुल्तानपुर में khalil ur rahman aazmi का जन्म हुआ। याद रखिएगा उन्नीस सौ सत्ताईस, नौ अगस्त उन्नीस सौ सत्ताईस, आजमगढ़ के गांव सीधा सुल्तानपुर, इनके नाम से ही क्लियर है, khalil ur rahman aazmi, आज़मी से याद रखिएगा आजमगढ़ के गांव सीधा सुल्तानपुर में। ठीक, आगे बढ़ते हैं। बीए की तालीम के दौरान निगार जो है ना, इन्होंने रिसाला कायम किया। बीए की तालीम यानी कि जब ये ग्रेजुएशन कर रहे थे उसी दौरान इन्होंने एक रिसाला यानी कि पत्रिका कायम किया, पत्रिका निकाला जिसका नाम था निगार। उन्नीस सौ बावन में ये लेक्चरर शोबा उर्दू अलीगढ़ में मुलाजमत करने लगे थे उन्नीस सौ बावन में, याद रखना है। उन्नीस सौ बावन ईस्वी में लेक्चरर शोबा उर्दू अलीगढ़, मतलब क्या, उर्दू का जो डिपार्टमेंट था ना अलीगढ़ में, वहाँ के वो लेक्चरर बन गए थे। लेक्चरर के तौर पर ये मुलाजमत यानी कि जॉब कर रहे थे उन्नीस सौ बावन से, ठीक है। और लास्ट में मतलब नौकरी करने के दौरान, मुलाजमत करने के दौरान ही इनका इंतकाल हो गया था एक जून अठारह सौ उन्नीस सौ अठहत्तर। उन्नीस सौ बावन से ये नौकरी कर रहे थे अलीगढ़ में और यही मुलाजमत करने के दौरान उन्नीस सौ अठहत्तर में महज़ इक्यावन साल की उम्र में Khalil ur rahman आज़मी का इंतकाल हो गया, ठीक है। शायर के साथ साथ ये एक नक्काद भी थे। शायर आप लोग जानते हैं और नक्काद मैं आप लोग को बार बार बताई हूँ, तनकीद जानते हैं ना, तनकीद जो लिखता है आप लोग जानते हैं, मैं नहीं बताऊंगी। नक्काद किसे कहते हैं आप लोग कमेंट में बताइएगा, क्योंकि बहुत बार मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, ठीक है। Khalil ur rahman आज़मी की एक किताब का नाम याद रखना है, नई नज़्म का सफ़र, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, ठीक है। तीन शेरी मजमू यानी कि तीन शेर व शायरी का किताब का नाम याद रखना है, ये सब्जेक्टिव में पूछ सकता है, रिटर्न क्वेश्चन। तीन शायरी मजमुआ का नाम है, पहला है कागज़ी पैरहन जो कि उन्नीस सौ पचपन में ईस्वी में ये प्रकाशित हुआ था। नया अहदनामा ये उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ, ये भी शेर व शायरी की किताब का नाम है। शेरी मजमुआ का मतलब क्या, मजमुआ का मतलब होता है किताब, शेर व शायरी का किताब, शेरी मजमुआ। कागज़ी पैरहन उन्नीस सौ पचपन में ये प्रकाशित हुआ था। नया अहदनामा ये जो शायरी का किताब है ये उन्नीस सौ पैंसठ में प्रकाशित हुआ। ज़िंदगी ए ज़िंदगी उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, यानी कि शाये हुआ था। और आसमां ए आसमां ये भी शाये हुआ, लेकिन थोड़ा लेट से शाये हुआ दो हज़ार में। अभी दो हज़ार तेईस चल रहा है ना, दो हज़ार में ये यानी कि तेईस साल हो गया इस किताब को प्रकाशित हुए। दो हज़ार याद है, दो हज़ार में ही बिहार से झारखंड अलग हुआ था। उन्नीस सौ छत्तीस में उड़ीसा अलग हो गया। सबसे पहले तो उन्नीस सौ बारह में बंगाल से बिहार अलग हो गया, फिर उन्नीस सौ छत्तीस में उड़ीसा अलग हो गया बिहार से, और फिर दो हज़ार में बिहार से झारखंड अलग हो गया। तो दो हज़ार में ही आसमां ए आसमां नाम का ये किताब छपा था, आप बोल सकते हैं प्रकाशित हुआ था। आगे बढ़ते हैं, तनकीदी मज़ामीन के मजमूए। तनकीद मैं आप लोगों को बताई भी हूँ, तनकीदी मज़ामीन के मजमूए यानी कि तनकीद के मजमून का किताब, ठीक है, कुछ दिया गया है आप लोगों के बुक में, जैसे कि फ़िक्र व फ़न उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में प्रकाशित हुआ। ये सब तनकीदी मज़ामीन के मजमू यानी कि किताब का नाम है। पहला है फ़िक्र व फ़न जो कि उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। ज़ाविया निगाह निगाह ये उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। मज़ामीन नौ ये उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। यहाँ से क्वेश्चन किस तरह से पूछ सकता है कि Khalil ur rahman आज़मी की दर्ज ज़ैल में से कौन तनकीदी मजमुआ तनकीदी मज़ामीन का मजमुआ नहीं है। ऑप्शन तीन में तो ये तीनों दे देगा, तीनों ऑप्शन में ये तीन दे देगा, और चौथा में किसी दूसरे कोई दूसरा किताब का नाम दे देगा और वही हो जाएगा आप लोगों का सही ऑप्शन, क्योंकि तीन तो ये तनकीदी मज़ामीन का मजमुआ है ही है, बाकी जो चौथा ऑप्शन होगा उसको टिक कर देना है आप लोगों को। यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा, पक्का है, आप लोग याद कर लीजिएगा। अगर नहीं भी पूछता है और पूछता भी है, दोनों हो सकता है, बिहार बोर्ड का कोई ठिकाना नहीं है, कहीं से भी क्वेश्चन उठा देगा, ठीक है। और आगे देखिए, रशीद अहमद सिद्दीकी की निगरानी में इन्होंने तहकीक का काम किया था। Khalil ur rahman आज़मी जो है ना, किसकी निगरानी में? तो रशीद अहमद सिद्दीकी के निगरानी में तहकीक यानी कि रिसर्च का काम ये किए थे, रिसर्च भी किया करते थे, ठीक है। और तहकीकी मकाला भी इनका है, इंपॉर्टेंट है। उर्दू अदब में तरक्की पसंद अदबी तहरीक उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में ये शाये हुआ था, प्रकाशित हुआ था। इसको इम्पोर्टेंट समझते हुए अभी के अभी याद कर लीजिए, ये एक बार एक बार नहीं तीन चार बार पूछा जा चुका है, तो इसको अभी के अभी याद कर लीजिए। क्वेश्चन पूछता है Khalil ur rahman आज़मी की तहकीकी मकाला का नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा उर्दू अदब में तरक्की पसंद अदबी तहरीक, ठीक है। बहादुर शाह ज़फ़र कौन है आप लोग जानते भी होंगे। बहादुर शाह ज़फ़र जो थे ना, वो अंतिम मुग़ल शासक थे, अंतिम मुग़ल शासक। मुग़ल शासन की शुरुआत किससे हुई? बाबर से। सबसे पहले भारत पर आक्रमण, आप बोल सकते हैं भारत पर शासन मुग़ल वंश किसने स्थापित किया? तो बाबर ने, ठीक है। बाबर मुग़ल वंश का सबसे पहला संस्थापक भारत में। और उसके बाद से बाबर के बाद हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर, अकबर के बाद जहांगीर, जहांगीर के बाद शाहजहाँ, शाहजहाँ के बाद औरंगजेब। इस तरह करते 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 लास्ट जो अंतिम मुग़ल शासक था वो था बहादुर शाह ज़फ़र। बहादुर शाह ज़फ़र ये अंतिम मुग़ल शासक, और इतना ज़्यादा लाचार, इनके जो दादा थे शाह आलम सानी, उनका शाह आलम सानी के का गुलाम ही जो है ना उनके खिलाफ हो गया था और इतना दर्दनाक मौत दिया था शाह आलम सानी को। आँख जो है ना, आँख इस तरह जिंदे थे और आँख ऐसे निकाल लिया उनका गुलाम, इतना ज़्यादा दर्दनाक मौत हुआ था। बहादुर शाह ज़फ़र बचपन में इतना दर्दनाक, अपना दादा के साथ इतना दर्दनाक घटना देखे थे, बहुत बहुत दर्दनाक हुआ था। अब जिंदे में आँख निकाल लेना, इस तरह अंधा कर देना दोनों आँख, बहुत ख़तरनाक होता है। तो अंतिम मुग़ल शासक थे और उस वक्त मुग़ल शासन की नींव जो है ना पूरी तरीके से हिल चुकी थी, मतलब बर्बाद हो गया था और उस वक्त अंग्रेज़ का शासन स्टार्ट हो चुका था, ठीक है। मुग़ल शासन, अंतिम मुग़ल शासक थे और पूरे तरीके से समझिए कि मुग़ल वंश ख़त्म हो गया था इन इन तक आते आते। इनके बेटे को भी मार दिया था लोग अंग्रेज़ ने। जो भी हो जैसा भी हो, बहादुर शाह ज़फ़र भी शेर व शायरी किया करते थे, ये याद रखिएगा, ठीक है। बहादुर शाह ज़फ़र क्या करते थे? शेर व शायरी किया करते थे। और बहादुर शाह ज़फ़र की शायरी पर एक तफसीली मुकदमा जो है ना khalil ur rahman aazmi लिखे थे, जिसका नाम था नवाए ज़फ़र, ये याद रखिएगा, हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे। और एक मसनवी था सहरुल बयान, इस पर भी मुकदमा लिखे थे khalil ur rahman aazmi। ये तो नहीं है पूछ सकता है, लेकिन फिर भी याद रखना ज़रूरी भी है। मुकदमा कलाम आतिश ये लिखे थे khalil ur rahman aazmi और इसको प्रकाशित किया गया था उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक। तो फाइनली जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में khalil ur rahman aazmi के बारे में दिया गया था वो हर एक डिटेल्स में आप लोग को बता दी। अब चलिए समझते हैं इन दोनों गज़ल को एक एक करके और प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं उसका अर्थ बताती हूँ, यानी कि खुलासा करती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
अब आइए हम लोग समझते हैं khalil ur rahman aazmi का लिखा हुआ दोनों गज़ल और इसके प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका मैं तशरीह कर देती हूँ, इट मीन्स खुलासा कर देती हूँ। और ज़रा फास्ट करेंगे हम लोग, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए, कम समय में ज़्यादा कुछ सीख लेना, वही वाला <laughs> मेथड यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं। मैं ज़्यादा एक्सप्लेन ना करते हुए बस जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो बताते जाऊँगी और बस आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि किस शेर का क्या मतलब हुआ, मतलब उसका क्या अर्थ निकलता है, ये आप लोगों को याद रख लेना है, क्योंकि क्वेश्चन पूछ देता है, कोई भी एक शेर उठा कर दे देगा, ठीक है, दो शेर दे देता है, नहीं तो चार शेर दे देगा और कहेगा कि इनमें से किसी दो शेर की यानी कि दो अशार की तशरीह करें। तो तशरीह करने का तो आप लोगों को पता पक्का है कि ये आएगा ही आएगा, इसीलिए आप लोग हर एक शेर का क्या अर्थ हुआ ध्यान से समझिएगा और सुनिएगा। देखिए पहली गज़ल जो है इसके स्टार्टिंग में khalil ur rahman aazmi लिखे हैं कि इस पर भी दुश्मनों का कहीं साया पड़ गया, गम सा पुराना दोस्त भी आखिर बिछड़ गया। इस पर भी दुश्मनों का कहीं साया पड़ गया। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मेरी ज़िंदगी में खुशी तो थी ही नहीं, एक गम सा पुराना दोस्त था, गम मेरा एक पुराना दोस्त था, लेकिन इस गम से पुराने दोस्त पर भी दुश्मनों का साया पड़ गया और ये गम सा पुराना दोस्त भी आखिर मुझसे बिछड़ गया। जी चाहता तो बैठते यादों की छाँव में, ऐसा घना दरख्त भी जड़ से उजड़ गया, उजड़ गया नहीं उखड़ गया। जी चाहता तो बैठते यादों की छाँव में, ऐसा घना दरख्त भी जड़ से उखड़ गया। यहाँ पर khalil ur rahman aazmi कह रहे हैं कि जी चाह रहा था कि मैं भी यादों की छाँव में बैठूं, यानी कि जो मेरे करीबी लोग हैं उनकी यादों को मैं याद करूं, यानी कि यादों की छाँव में बैठूं, लेकिन ऐसा घना दरख्त भी जड़ से उखड़ गया, यानी कि अब मुझे कुछ याद ही नहीं रह रहा है, यानी कि मेरी यादाश्त भी अब धीरे धीरे जा रही है, ठीक है, और चली भी गई है। मैं भी चाहता हूँ कि लोगों की, लोगों के साथ, मेरे अपने लोगों के साथ जो बिताए हुए खुशी के पल है उसको याद करूँ और यादों के छाँव में बैठूँ, लेकिन फिर ऐसा घना दरख्त भी जड़ से उजड़ गया है, यानी कि मेरी यादाश्त भी अब चली गई है। बस इतनी बात थी कि अयादत को आए लोग, ठीक है, बस इतनी बात थी कि अयादत को आए लोग, दिल के हर एक ज़ख्म का टाका उधड़ गया। यहाँ पर बोल रहे हैं कि बस इतनी सी बात थी कि मेरी तबीयत ख़राब थी और अयादत के लिए लोग आए थे। अयादत का मतलब होता है पूछताछ के लिए लोग आए थे। ऐसे तबीयत ख़राब होता है तो लोग पूछने के लिए आते हैं ना, बाहर से आस पड़ोस के लोग आते हैं कि क्या हाल है, पहले से कैसा है, तबीयत ठीक है कि नहीं है, ऐसा पूछने के लिए आते, इसी को कहते हैं अयादत करना, ठीक है। तो बस इतनी सी बात थी, khalil ur rahman aazmi बोल रहे हैं कि बस इतनी सी बात थी कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी और लोग इयादत के लिए आए थे, लेकिन इयादत के लिए जो लोग आए थे उन्होंने तो मेरी मेरी तबीयत के बारे में पूछताछ की, हाँ बताओ तुम्हारी तबीयत कैसी है, लेकिन हुआ ये कि मेरे दिल का जो ज़ख्म है ना उसका हर एक टाँका उधड़ गया, यानी कि लोगों को देखकर मेरी यादें ताज़ा हो गई और दिल के हर एक ज़ख्म का टाँका उधड़ गया। लोग इयादत के लिए तो आए थे, मेरी तबीयत पूछने के लिए आए थे कि कैसा है तबीयत, लेकिन उन लोगों को देखकर यादें जो है ना ताज़ा हो गई और दिल का हर एक ज़ख्म का टाँका उधड़ गया। यारों ने खूब जमा, यारों ने खूब जाके जाके, यारों ने खूब जाके ज़माने से सुलह की, मैं ऐसा बददिमाग यहाँ भी पिछड़ गया। बोल रहे हैं कि यारों ने, मेरे जितने भी यार दोस्त थे उन्होंने खूब जाके ज़माने से सुलह की, यानी कि ज़माने के हिसाब से वो ढलते चले गए। जिस जिस तरह ज़माना जो है ना आगे बढ़ता चला गया, मॉडर्न होते चला गया, उसी तरह हमारे दोस्त भी, यार भी जो है ना बदलते चले गए और मैं ऐसा बददिमाग इंसान यहाँ भी पीछे रह गया, यानी कि पिछड़ गया। ठीक है, मैं ज़माने के साथ नहीं बदला। और देखिए परिवर्तन ज़रूरी होता है, बदलना ज़रूरी होता है, ज़माने के साथ बदलना ज़रूरी होता है। परिवर्तन ही प्रगति का कारण होता है। ठीक है, परिवर्तन से ही प्रगति होती है। हम पहले के ज़माने में लालटेन से लोग पढ़ते थे, स्टूडेंट पढ़ते थे। अब अभी के ज़माने में देखिए तरह तरह के लाइट्स, मोबाइल, डिजिटल जो है ना बहुत कुछ, मतलब आप बोल रहे हैं अभी के ज़माने में तो डिजिटल इंडिया हो गया है, सब ऑनलाइन पढ़ाई हो रहा है, ऑनलाइन सब कुछ हो रहा है, ऑनलाइन कुछ भी मंगा सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं, ठीक है, लाइट वगैरह है। तो अब पहले के ज़माने के जैसा कोई स्टूडेंट सोचेगा कि मैं लालटेन से पढ़ूँ तो हो सकता है, पॉसिबल है, लेकिन फिर compare as the compare compare में जो है ना पीछे रह जाएगा, क्योंकि अभी ऑनलाइन ज़माना हो गया, सभी लोग फास्ट फास्ट हो गए हैं, फास्ट काम हो रहा है हर एक चीज़। अब पहले के ज़माने के जैसा धीरे धीरे किया जाएगा। पहले के लोग पैदल चलते थे, अब सभी लोग चाहें कि नहीं मैं मोटरसाइकिल से नहीं, कार से नहीं जाऊंगा, मैं पैदल ही पहले के ज़माने जैसा ही रहूँगा। तो अब अब जाइए एक जगह से दूसरी जगह पैदल जाने में हालत ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए ज़माने के हिसाब से बदलना पड़ता है, परिवर्तन ही प्रगति का कारण होता है, परिवर्तन से ही प्रगति होती है। ठीक है, तो वही बोला जा रहा है कि यारों ने खूब जाके ज़माने से सुलह की, लेकिन मैं ऐसा दिमाग बददिमाग इंसान कि यहाँ पर भी पीछे रह गया। कोताहियों की अपनी मैं तावील क्या करूँ, मेरा हर एक खेल मुझे से बिगड़ गया। बोल रहे हैं कि अपनी कोताहियों, अपनी गलतियों की तावील मैं क्या करूँ, मैं किस तरह बहाना करूँ, और बहाना करने से कोई फ़ायदा नहीं है, मेरा हर एक खेल मुझे से बिगड़ गया। मतलब मेरी ही गलती थी जो कि मेरा हर एक खेल मुझसे ही बिगड़ गया। अब मैं अपनी कोताही, अपनी गलतियों की तावील क्या करूँ, क्या बहाना करूँ, अब कुछ बचा नहीं है। अब क्या बताऊँ, अब क्या बताए क्या था ख्यालों के शहर में। अच्छा, अब क्या बताए क्या था ख्यालों के शहर में, बसने से पहले वक्त के हाथों उजड़ गया। यहाँ पर khalil ur rahman aazmi बोल रहे हैं, लास्ट लाइन है, और बोल रहे हैं कि अब क्या बताएं क्या था ख्यालों के शहर में। अब हम क्या बताएं मेरे ख्यालों के शहर में क्या था, वो ख्यालों का शहर यानी कि सपनों का शहर जो है ना बसने से पहले ही उजड़ गया। तो अब उसके बारे में बताकर कोई फ़ायदा होगा? जो मैं सोचा था, जो ख्यालों, ख्यालों का दुनिया आबाद किया था मैं, ठीक है, जो सपनों की दुनिया, सपनों का शहर मैं तैयार किया था, वो बसने से पहले ही उजड़ गया।
तो अब उसके बारे में बताकर कोई फ़ायदा है? सिर्फ दुख ही मिलेगा। उससे अच्छा छोड़िए, हटाइए, इसके बारे में बात नहीं करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया पहला गज़ल कंप्लीट। दूसरी गज़ल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरी गज़ल के स्टार्टिंग में khalil ur rahman aazmi लिखे हैं कि हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा, ए ज़िंदगी ए ज़िंदगी रुतबा रहे बाला तेरा। बहुत ही अच्छा है ये शेर। और यहाँ पर khalil ur rahman aazmi जो है ना वो कह रहे हैं, देखिए गर्मी तो बहुत ज़्यादा है और इतना एफर्ट कर करके मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रही हूँ, पढ़ा रही हूँ, तो इतना तो आप लोग कर सकते हैं कि लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। इतना एफर्ट किया जा रहा है आप सभी लोगों के लिए, तो आप लोग लाइक और शेयर ज़रूर करें, इतना तो बनता है। लाइक करके ही जाएं और जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी, अपने दोस्त, छोटे बड़े भाई बहन जितने भी आप लोग के कॉन्टैक्ट में लोग हैं, चारों तरफ शेयर मार दें, दूसरों तक वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और यहाँ तक कि अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए समझते हैं यहाँ पर, हम बांसुरी पर मौत की गाते रहे नगमा तेरा। यहाँ पर khalil ur rahman aazmi कह रहे हैं कि ए ज़िंदगी, ज़िंदगी को बोल रहे हैं कि ए ज़िंदगी सुन, हमारे सामने मौत थी, अब मेरा मौत जो है ना निश्चित था, लेकिन हमारे सामने मौत आकर खड़ी होने के बावजूद भी ए ज़िंदगी मैं तेरा ही नाम ले रहा था। यानी कि मैं मरना नहीं चाहता हूँ, मैं जीना चाहता हूँ, मैं जीना चाहता था, और इसीलिए मौत सामने होने के बावजूद मैं, मैं ज़िंदगी का नाम ले रहा था। ठीक है, मौत की बांसुरी पर, मौत की बांसुरी पर मैं ज़िंदगी का नगमा गा रहा था कि ए ज़िंदगी ए ज़िंदगी रुतबा रहे बाला तेरा, यानी कि तेरा मर्तबा बड़ा रहे, ठीक है, ऊपर रहे। हमारे सामने मौत थी लेकिन मैं ज़िंदा रहना चाहता। और इस तरह हर इंसान चाहता है कि मरे नहीं हम, हम ज़िंदा रहें। कोई भी इंसान मरना चाहता है? नहीं चाहता है। हर इंसान चाहता है कि हम ज़िंदा रहें। तो वही बोल रहे हैं khalil ur rahman aazmi की हमारे सामने मौत थी और मौत के बांसुरी पर भी मैं ज़िंदगी का नगमा गा रहा था, मैं जीना चाह रहा था और मैं ज़िंदगी को याद कर रहा था। मौत सामने खड़ी थी लेकिन मैं याद कर रहा था ज़िंदगी को कि मैं ज़िंदा रहना चाहता हूँ। अपना मुकद्दर था यही ए मुंबई आसूदगी, बस्तिशनगी बस्तिशनगी गो पास था दरिया तेरा। बोल रहे हैं कि अपने मुकद्दर का मैं क्या कहूँ, शुरू से ही मेरा किस्मत फूटा। हमारे सामने दरिया थी और मुझे प्यास से इतनी मोहब्बत थी कि मैं दरिया से पानी लेकर नहीं पी सकता था। सोचिए, प्यास से इतनी मोहब्बत कि मैं दरिया से पानी लेकर नहीं पी रहा था, ऐसा था मेरा मुकद्दर। ठीक है, इस गांव से उस गांव तक जंजीर गम के फासले, मंजिल तो क्या हमको मिले, चलता रहे रास्ता तेरा। यहाँ पर khalil ur rahman aazmi बोल रहे हैं कि इस गांव से उस गांव तक, यानी कि इस जगह से उस जगह तरफ, इस तरफ फिरता रहा, चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, लेकिन मुझको मंजिल कहीं नहीं मिली। ठीक है, मंजिल तो क्या हमको मिले, चलता रहा रास्ता तेरा। यानी कि ज़िंदगी में मंजिल को पाने के लिए मैं इस जगह से उस जगह दौड़ता रहा, चलता रहा, रास्ता चलते रहा, चलता रहा, लेकिन मंजिल, लेकिन मंजिल आज तक मुझे मिल नहीं पाई।
तू कौन था, क्या नाम था, तुझसे हमें क्या काम था, हर पर्दा दिल पर अभी धुंधला सा एक चेहरा तेरा। यहाँ पर बोल रहे हैं khalil ur rahman aazmi कि तू कौन था, क्या नाम था तेरा, तुझसे हमें क्या काम था, लेकिन फिर भी हमारे दिल के पर्दे पर तेरा सा, तेरा जो है ना धुंधला सा चेहरा नज़र आता है। हमारे दिल के पर्दे पर तेरा धुंधला सा चेहरा नज़र आता है। अब तू कौन है, तुम्हारा नाम क्या था और तुझसे मेरा क्या काम था, ये हमको नहीं पता है, लेकिन तेरा धुंधला सा चेहरा हमारे दिल के आईने पर नज़र आता है। ठीक है, दिल के पर्दे पर नज़र आता है। ठीक, लास्ट लाइन देखिए, सूरज है गोना मेहरबा है, सर पे नीला साइबा। सूरज है गोना मेहरबा, अच्छा सूरज है गोना मेहरबा, है सर पे नीला साइबा, ए आसमां ए आसमां दायम रहे साया तेरा। यहाँ पर बोल रहे हैं कि सूरज जो है ना ना मेहरबान होकर, यानी कि सूरज अपनी पूरी गर्मी के साथ रोशनी दे रहा है, सूरज से प्रकाश निकल रहा है एकदम तेज़ी से, किरण बहुत गर्मी के साथ निकली हुई है, सूरज जो है ना पूरे गर्मी के साथ चमक रहा है ना मेहरबान होकर। लेकिन इससे बचाने के लिए सर पर क्या है, नीला साइबा है, यानी कि नीला आसमान है। और इसीलिए khalil ur rahman aazmi बोल रहे हैं कि ए आसमां ए आसमां दायम रहे साया तेरा, यानी कि तू अपना साया इसी तरह दायम रखना, कायम रखना और हमें सूरज की गर्मी से इसी तरह बचाते रहना। ठीक है, khalil ur rahman aazmi आसमान को कह रहे हैं, नीला नीला साइबा को कह रहे हैं कि ए आसमां ए आसमां तू हमेशा इसी तरह कायम रहना और दायम रहना और हमें इस सूरज की गर्मी से बचाते रहना है हमेशा। तो यहाँ पर दोनों चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। दोनों गज़ल प्रत्येक लाइन को पढ़कर मैं आप लोगों को खुलासा कर दी, हर एक लाइन का I hope आप लोगों को अर्थ समझ में आया होगा और khalil ur rahman aazmi के बारे में तो आप लोग समझ गए। तो फाइनली पूर्ण रूप से यहाँ पर आप लोगों का दोनों चैप्टर कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। और इसी के साथ आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और विदा लेती हूँ आप सभी लोगों से। वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो ज़रूर शेयर करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें और लाइक करके ही जाए। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दें। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।